हेलो किड्स, अब हम औ की मात्रा के शब्दों का अभ्यास करेंगे। देखिए, ये होती है औ की मात्रा, एक खड़ी रेखा और दो पाई। ये है औ की मात्रा। तो चलिए हम इन शब्दों को समझकर पढ़ें। अ अ पे औ की मात्रा औ, र, और। च पे औ की मात्रा चौ, क, चौक। ल ल पे औ की मात्रा लौ, ट, लौट। अब बच्चों, हमें पता है कि च पे औ की मात्रा लगेगी तो चौ हो जाएगा। इसे अब हम सीधे ही पढ़ेंगे डायरेक्ट, जैसे कि चौ। क पे बड़ी की मात्रा की, तो इसे हम डायरेक्ट पढ़ेंगे की। चौ की। जौ ह री, जौहरी। गौरव गौरव। सरौता सरौता। डील डॉल डील डॉल। बौर, शौक, चौड़ा, लौकी, नौकरी, सौरभ, खिलौना, सौदागर, कौर, मौज, दौड़ा, मौसी, चौधरी, चौदह, चौपाया, जौनपुर, ठौर, फौज, चौथा, गौरी, चौबारा, कौशल, मौलवी, नौजवान नौजवान, मौन, दौड़, मौका, भौरा, फव्वारा, चौपाल, तौलिया, भाग दौड़। बच्चों, अब हम औ की मात्रा से संबंधित कुछ वाक्यों को पढ़ेंगे। एक चीज़ आपको ध्यान देनी है कि आपको अब ग पे औ की मात्रा गौ ऐसे नहीं पढ़ना है। आपको पता है कि अगर मात्रा लगती है तो उच्चारण मात्रा के साथ होता है, जैसे कि गौ, ठीक है। और जहाँ भी ये खड़ी रेखा आए तो इसका मतलब है पूर्ण विराम, वहाँ एक दो सेकंड के लिए आपको रुकना है। तो चलिए अब हम पढ़ते हैं। गौरव गौरव की मौसी आई, गौरव की मौसी आई। मौसी जौनपुर में रहती है।
गौरी पकौड़ी बनाकर लाई। नौकर बाजार गया, बाजार से लौकी लाया। बौना सर्कस में काम करता है। सर्कस में चौदह घोड़े हैं। सौरभ एक जौहरी है। सौरभ के पास एक सौदागर आया। यह नौजवान कौन है? यह चौकीदार है। चौकीदार पहले फौज में था। कौशल चौपाल पर है। चौपाल चौधरी के चौबारे लगी है। कौशल अभी चौपाल से नहीं लौटा, उसे औषधि लाना है। तो बच्चों, ये थे औ की मात्रा वाले शब्द और उससे संबंधित वाक्य। इस पाठ को एक दो बार और दोहराकर इसका अभ्यास करिए। Okay, good bye everyone.